हमारा भौतिक शरीर अन्नमयी kosh, जिसे हम vedanta की भाषा में कहते हैं, अन्न से बना है। सप्तधातु ayurveda कहता है, vedanta में भी हम इसका चिंतन करते हैं। और इन सप्त धातुओं से बने हुए शरीर के लिए आवश्यक होता है कि हम इसको अन्न के द्वारा पोषित करते रहें। अब जब अन्न की बात आती है तो हम स्वाद के लिए ज़्यादा लालायित होते हैं और पोषण के लिए कम। इसलिए बहुत जिसे हम कहेंगे सुंदर दिखने वाले और जीभ को बहुत खट्टे मीठे और चटकारे देने वाले भोजन ये बड़े अच्छे लगते हैं। आजकल समय है प्रोसेस्ड फूड का और जिसे आ, कहते हैं कि dial the numbers and you get the food, heat and eat. गर्म करिए और खा लीजिए। और आजकल तो पैकिंग ऐसी आ गई कि खाना भी गर्म ही आता है, इतनी तकलीफ भी करने की क्या ज़रूरत है। अन्नमय kosh को जीवित रखने के लिए खाने की आवश्यकता है, पर प्रश्न ये उठता है, हम जीने के लिए खा रहे हैं कि खाने के लिए जी रहे हैं? मैं फिर दोहरा दूं, जीने के लिए खा रहे हैं कि खाने के लिए जी रहे हैं? अधिकतर लोग खाने के लिए जी रहे हैं। सुबह ये खाएंगे, दोपहर ये खाएंगे, रात ये खाएंगे और इस इस बीच में और क्या क्या खाएंगे। फिर सवाल उठता है, कहाँ खाएंगे, किस किस जगह जाके खाएंगे, किस रेड़ी से खाएंगे, किस ढाबे से खाएंगे, किस रेस्टोरेंट से खाएंगे, किसके घर जाके खाएंगे, कितना खाएंगे, कितनी वैरायटी का खाएंगे। खाएंगे खाएंगे खाएंगे, खाना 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 और खाना खा खा करके शरीर बेचारे की हालत खराब हो गई है। और जब आप अधिक खाते हैं और शरीर की आवश्यकता से ज़्यादा खाते हैं, तब ये हमारा खाया हुआ भोजन हमारे शरीर में जहर को उत्पन्न करता है, जिसे हम ayurveda में कहते हैं आमा, अंग्रेजी में कहेंगे टॉक्सिन्स। यही आमा जिस अंग में गई उस अंग के कार्य प्रणाली को बाधित करती है, जिस जोड़ में चली गई उस जोड़ को कमज़ोर कर देती है। और हमारे आचार्यों ने यह कहा, पहली बात सबसे ज़रूरी जो कीमती मंत्र है वो ये है कि हम जीने के लिए खाएं और खाने के लिए नहीं जिएं। तो खाना आपका इस विचार से होना चाहिए, स्वाद से अधिक उसका पोषण जो है, क्या ये मेरे लिए पोषण करने वाला होगा या नहीं होगा। दूसरा, क्या ये भोजन खाने के बाद हम ढीले ढाले और आलसी होके बिस्तरे में पड़ जाएंगे या हम चुस्त रहते हैं और एकदम एक्टिव रहते हैं।
तीसरा आता है, क्या ये खाना खा करके हम रोगी हो जाएंगे या ये खाना खा के हम स्वस्थ रहेंगे? सब चीज़ों का विचार करना चाहिए। जैसे मिठाई, मुझे याद आ रहा है एक हमारे शिष्य गुड़गांव में, आज के गुरुग्राम में रह रहे हैं, तो उन्होंने, उनकी माता जिनकी आयु बयासी तिरासी साल की थी, उन्होंने बताया कि वो अपने जीवन में पूरे साल में सिर्फ दो बार मिठाई खाती थी, एक दिवाली पर और एक रामनवमी पर। कैन यू इमेजिन, पूरे साल में सिर्फ दो बार, रामनवमी और दिवाली, दैट्स इट। बाकी कहते हैं नहीं खाते थे। आप दूर गांव देहात में चले जाइए, वहाँ मीठा बनता है जब कभी कोई शादी हो, कुछ खास बात हो, कोई तीज त्योहार हो, नहीं तो लोग मोटा खाते हैं। अच्छा देखो, मोटा खाते हैं पर पतले रहते हैं। अभी आप पतला खाते हैं और मोटे हो जाते हैं। पतला मतलब रिफाइंड, रिफाइंड मैदा, रिफाइंड शुगर, रिफाइंड ऑयल, ये तीनों चीज़ें आपको रोगी भी करती हैं, आपको आपके ऊपर पैसे का भी बहुत खर्चा, माने पैसे पर भी बोझ आता है, पैसा बहुत खर्च करना पड़ता है। सुझाव एक, रिफाइंड नहीं खाइए, ना चीनी ना आटा, और मैदा से भी दूर रहिए, तो मोटा आटा खाइए। अब इसमें भी एक बात आती है, देखिए बात में बात निकल रही है। आप जो गेहूं खा रहे हैं इस समय पर, ये गेहूं ये चावल दोनों ही शॉकिंग, चौंक जाएंगे आप, ठीक नहीं है। ये दोनों आपको रोगी कर रहे हैं, क्योंकि जिस जेनेटिकल मॉडिफाइड बीज को बोया जा रहा है उसको उगाने के लिए सात से चौदह प्रकार के पेस्टिसाइड्स, केमिकल डेंजरस डाले जाते हैं। और ये जो बीज है, ये बीज ही ऐसा है कि जो आपको डायबिटीज़ या हाई ब्लड प्रेशर दे सकते हैं। 1965 के करीब जो ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ, हमारे साइंटिस्टों को, साउथ ईस्ट एशिया के साइंटिस्टों ने मिलकर के ये बीज बनाया था, जिसको उगाने के लिए पेस्टिसाइड्स की आवश्यकता थी कि कोई कीड़ा ना लगे, कोई बीमारी ना लगे, फसल भी ज़्यादा हो। हमारे देश में एक बहुत बड़ा अकाल पड़ा था, बंगाल का अकाल प्रसिद्ध है और अन्न की कमी थी। और मुझे याद है मेरे बचपन में बटर विदेश से इंपोर्ट होता था और सरकार की ओर से लोगों को बहुत कम कीमत पर दिया गया। ये ऐसा पीडीएस सिस्टम से गया था।
और लोगों ने बहुत उसका उपयोग किया। तो गेहूं और चावल की जो बीज प्रकार जो यूज़ किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है, उसके खाने से ये एक ही दिन में नहीं होगा, ये 20-30 साल में भी शायद ना हो, क्योंकि दो चीज़ें और भी जुड़ गई ना। एक तो लोगों का रहन सहन सेडेंट्री लाइफस्टाइल हो गया है, काम नहीं करते हैं, उतना चलते नहीं हैं, उतनी भाग दौड़ नहीं करते हैं। तो अगर वो कहें कि 2000 कैलोरीज या 3000 कैलोरीज खाते हैं तो शायद ही वो मुश्किल से 400 या 500 खर्च करते होंगे या 600 खर्च करते होंगे। तो कैलोरीज का जो डेफिसिट है वो कहाँ गया? और फिर खाए जा रहे, खाए जा रहे, खाए जा रहे, खाए जा रहे, खा खा करके, और क्या खा रहे हैं ये भी कोई विचार नहीं करता है। मैं फिर से कह दूं, मात्र 150 वर्ष पहले हमारे भारत में सब लोग मैदा नहीं खाते थे। गेहूं भी जो खाते थे वो आज भी झारखंड में, आ, कुछ मध्य प्रदेश के गांव में, मेरी जानकारी में पंजाब में एक दो किसान हैं वो भी इसको उगा रहे हैं। और वो गेहूं ऐसा है, वो हमारा पुराना जो गेहूं है वो ओस की बूंदों से अंकुरित हो जाता है, उसको ज़्यादा पानी देने की भी ज़रूरत नहीं है। और उस गेहूं की फसल को अगर आप देखना चाहें तो अगले वर्ष मैंने 2022 में आप यहाँ आश्रम के जो खेत हैं वहाँ आकर के आप देख सकेंगे, क्योंकि अब हम उसी गेहूं को जो बाहर से मंगवा रहे थे अब अपने यहाँ लगाएंगे उसको, ताकि लोग उसे देखें। इस गेहूं को खाने वाली 74 साल की एक महिला, ना हाई ब्लड प्रेशर है ना डायबिटीज़ है। ये ज़रूरी नहीं कि जो गेहूं और चावल खा रहे हैं सबको ही डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन हो जाए, लेकिन इसमें संभावना अधिक बढ़ जाती है। जेनेटिकली मॉडिफाइड फसल या फ्रूट या सब्जी आप अगर खाते हैं तो ये शरीर में रोग बना देता है। तो एक तो हम क्या खाते हैं इसके ऊपर कोई विचार नहीं करता, जैसा तेल मिला खा लिया। मैं फिर से निवेदन कर दूं, राइस ब्रान ऑयल नहीं खाइए, कोई भी रिफाइंड ऑयल नहीं खाइए। सर्दी में तिल का तेल है, आ, सर्दी में आप अगर आपके शरीर में थोड़ा उम्र भी ज़्यादा है तो आपके लिए अलसी का तेल बहुत अच्छा है। गर्मी में आप नारियल का तेल खाइए, बहुत अच्छा है। सरसों का तेल खाइए, बहुत अच्छा है। और इन सब तेलों का जो कोल्हू का लकड़ी वाला जो कोल्हू होता था जिसे बैल चलाते थे, अगर उससे माने स्लो प्रोसेस, कोल्ड प्रोसेस से जो तेल निकलता है, उस तेल को अगर आप खाते हैं तो ये आपके जोड़ों को मजबूत करेगा, हड्डियों को मजबूत करेगा, हार्मोन्स का बैलेंस बना के रखेगा, नींद अच्छी रखेगा, ब्रेन न्यूरॉन्स बहुत आपके अच्छे रहेंगे।
तो देसी घी खाइए, देसी घी खाइए, ये भी आपको शरीर को रोग मुक्त रखता है। और मोटा अनाज खाइए। और मिलेट्स की बात तो मैं कई दफ़े कह चुकी हूँ, मैं खुद पिछले दो साल से मिलेट्स का उपयोग करती हूँ। मिलेट की खिचड़ी, मिलेट का चावल, मिलेट का पोहा, मिलेट का पराठा, मिलेट की रोटी, ये सब आसानी से बन जाता है। और अनपॉलिश्ड दालें, पॉलिश्ड नहीं, अनपॉलिश्ड दालें, ये खाइए। सब्जी हाइब्रिड नहीं हो, बेमौसमी नहीं हो। जैसे अभी सर्दी चल रही है, एक सज्जन हमारे लिए तरबूज उठा लाए। मैं भाई साहब ये कहाँ से आया? तो बोले इम्पोर्टेड है। तो मैं कहा जहाँ से इम्पोर्टेड है ना वहीं भेज दो, हम तो नहीं लेंगे। तो हमने अस्वीकार कर दिया। आपको हमसे प्रेम है तो आप जो अपने गांव में या बेस्ट तो हो कि आपके अपने घर के बगीचे में या गमले में या आपके घर के लगे किसी पेड़ से उगा हुआ हो तो सिर माथे होगा ऐसा फल, ऐसी सब्जी। और आप इम्पोर्टेड उठा करके ला रहे हैं तो उसका मेरे दृष्टि में दुरुपयोग है, पैसे का भी दुरुपयोग है। थोड़ा खाना सिंपल रखें और कम खाएं। और अब सबसे महत्वपूर्ण बात, और वो ये है कि हो सके तो सप्ताह में एक दिन उपवास में रहिए। उप माने पास, वास माने बैठना। तो उपवास का मतलब क्या होता है? उपवास का मतलब होता है ईश्वर के पास बैठना। माने वो दिन जब आप ध्यान करते हैं, सुमिरन करते हैं, भजन करते हैं, स्वाध्याय करते हैं, पाठ करते हैं, माला फिरते हैं और इस अन्नमयी kosh के अंदर खाना नहीं डालते हैं, माने खाने की छुट्टी, नो खाना। कई लोग उपवास के नाम पे फल खाते हैं, कुट्टू स्वांख के आटे की पूड़ी, पकौड़े, पराठे खाते हैं, उसी के बने हुए चाट पकौड़ी खाते हैं। माने इतना तो नॉर्मल डेज में भी नहीं खाते जितना वो व्रत के नाम पे, वो नवरात्रे हों या वो सोमवार का हो, वो वीरवार का हो, वो शुक्रवार का हो, वो कहते जी फलां देवता का आज व्रत है फलां, लेकिन खाना दबा के हो रहा है। तो उपवास का मतलब है कि उस दिन कुछ ना खाइए। हमारे कुछ एक मित्र संत साधक ऐसे हैं जो पानी भी नहीं पीते, बिना पानी का, उसे कहते हैं ड्राई fasting, पानी भी नहीं पीते, ऐसा उपवास रखते हैं। और पाँच दिन, सात दिन, ग्यारह दिन, इक्कीस दिन का उपवास भी करते हैं। वो करने की एक अलग विज्ञान है, अभी मैं उसकी बात नहीं कर रही, लेकिन फ़िलहाल ये है कि अगर आप हफ्ते में एक दिन खाना नहीं खाते हैं, फल सब्जी भी नहीं खाते हैं और सिर्फ नींबू शहद, अब शहद की बात है, माफ़ करिएगा, बाज़ार में शहद जो मिल रहे हैं क्वेश्चन मार्क, पता नहीं, संदिग्ध है, असली है या नहीं है। तो आपका सोर्स जो है ना वो सही हो, हंड्रेड परसेंट एडवर्टीजमेंट मार्केटिंग से जो चीज़ प्रचारित प्रसारित की जाती है वो सच्ची ही हो कह नहीं सकते हैं। गूगल करिए, यूट्यूब पे जाइए, असली नकली शहद का फ़र्क क्या होता है वो समझिए। शहद के नाम पे कौन सिरप बेच दिया जाता है, लोग खरीद लेते हैं, कहते हैं जी सर्टिफाइड है फलां फलां फलां, लेकिन कितनी सच्चाई है खुद खुद परखिए और फिर यकीन करिए। जब लग न देखूं अपनी नैनी, तब लग न पतीजूं गुरु की बैनी। ये कबीर साहब कहते हैं, जब तक आँख से मैं खुद न देख लूं, मैं गुरु के वचन पर भी कैसे भरोसा करूं। तो ये तो अब शहद की बात हो रही है। तो शहद नींबू का रस सिर्फ पिए, गुनगुने पानी में चार पाँच छः ग्लास पी लें आप। अगर नहीं रह सकते हैं या आपको मुश्किल लगता है, मुश्किल मन को लग रहा है, मन कह रहा है अरे हमारी आदत खाने पीने की, क्या आप बोल रहे हैं, हम क्यों छोड़ें, क्यों छोड़ें, अरे ये हो जाएगा, चक्कर आ जाएगा, हाइपोग्लाइसीमिया हो जाएगा, चक्कर बेहोश हो जाएंगे। जिसका मन इतना कमज़ोर है तो उसको तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। व्रत एक तरह से आपका एक संकल्प होता है कि शरीर नहीं, हम शरीर को नहीं जीतने देंगे, हम मन से जीवन को जिएंगे। तो मन ने संकल्प किया आज नहीं खाएंगे तो बस नहीं खाएंगे। भूख क्या है? भूख का एक ग्राफ आता है, एक बार बड़ी जोर से चमक के आती है, पर अगर आपने उस समय थोड़ा धैर्य धर लिया तो ये ऑटोमेटिकली नीचे चली जाती है। और अगर आप नींबू पानी या नींबू शहद पीते रहते हैं तो ये जो आपके आमाशय को विश्राम मिलता है, this relief which comes to the stomach by not eating is called upvas. अब ये उपवास आपके शरीर में मौजूद आमा को निकालेगा, टॉक्सिन्स को निकालेगा, आपका पेट भी थैंक यू कहेगा, शुक्र है आज लोड नहीं किया मेरे को, मुझे भी आराम, सबको आराम चाहिए, पेट को भी आराम चाहिए। तो हफ्ते में एक दिन आप खुद चुन लीजिए, कोई भी दिन, सब दिन अच्छे, आ, सब दिन सब मुहूर्त अच्छे हैं, आप एक दिन चुन लीजिए और उस दिन 24 घंटे का एटलीस्ट आपका उपवास रहना चाहिए। अगर आप कामकाजी हैं, बाहर काम करते हैं, तब तो नहीं कर पाएंगे, बट अगर आप घर में हैं तो उस दिन कोशिश करिए कि आप बोलें भी कम, लोगों का सिर कम खाएं, गप्पें कम लड़ाएं, चुगलियां कम करें, माने जीभ का भी मौन कर दीजिए, नॉट टोटल साइलेंस बट कम बोलिए, कम देखिए, उस दिन टीवी भी कम देखिए, उस दिन मोबाइल भी कम यूज़ करिए। तो अपनी पांचों ज्ञान इंद्रियों को समेट करके अंतर्मुखी कर देने का नाम उपवास होता है।
तो ये एक साधना करने का दिन बहाना होता है, जहाँ हम उपवास से शरीर को स्वास्थ्य लाभ देते हैं, वहाँ हम अपने आ, मन को अंतर्मुखी करने का एक प्रयत्न कर सकते हैं। सो उपवास दंड नहीं है, उपवास आपकी चॉइस होती है। आज जब मैं बात कर रही हूँ आप सबके साथ, जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन, हम छः दिन के उपवास के बाद आपसे बात कर रहे हैं। मैंने इस समय आज ये हमारा सातवां दिन है, पाँच दिन पूर्ण उपवास में थे और कल से सूप जो है वो शुरू किया और थोड़ा सा खिचड़ी जो है वो शुरू किया है। ये बात मुझे इसलिए भी कहनी ज़रूरी लगी क्योंकि जो चीज़ हम ना करें हम दूसरों को नहीं कहते। तो ये पहले मैं खुद कर कर रही हूँ, पहले भी करते थे, फिर कई कारणों से नहीं हो पाया, लेकिन मैंने खुद ने रिज्यूम किया है अपने लिए। तो जो चीज़ मेरे लिए अच्छी वो आप सब मेरे प्यारों के लिए बिल्कुल अच्छी होगी। हाँ, अब इसमें कुछ सावधानियाँ हैं। अगर आप पेशेंट हैं, माने रोगी है शरीर पहले से, या आपका डायबिटीज़ अनकंट्रोल्ड है, तब थोड़ा सावधानी एक फिजिशियन का, नेचुरोपैथ का, वैद्य का सलाह लेकर के करिए। जो पूर्ण उपवास ना कर सके अपने रोग की वजह से, वो ये कर सकते हैं कि ग्रीन जूस पीजिए, धनिया, पालक, मेथी, खीरा, उसमें आंवला डाल करके इसको पीजिए। आप शीत का मौसम है, ठंडा मौसम है, तो अगर जूस ठंडा लगे तो आप ये सब चीज़ों का सूप बना लीजिए, आप सूप पीजिए, ये आपके शरीर के लिए बहुत बढ़िया होता है। धनिया मूत्रल होता है, डायरेटिक होता है। धनिया अगर आप उपयोग में लाते हैं जूस के फॉर्म में तो ज़्यादा अच्छा होता है, फ़ायदा तो, लेकिन सूप में भी लेते हैं तो आपका पेशाब अधिक आएगा, तो यूरिक एसिड कम होगा और आपके शरीर में अगर कहीं सूजन आ रखी है क्योंकि वाटर रिटेंशन हो रखा है तो वो भी ठीक होता है। हरी सब्जियों का जूस लीजिए। अगर आप उपवास पूरा ना कर सकते हो, फल का कर सकते हैं, पर कोई एक फल, बहुत सारे फल नहीं, कोई एक फल जो है वो भी मौसम का जो फल हो, जैसे आजकल सेब है, केला है, एक सेब या दो सेब सुबह, एक दो सेब शाम को, बीच में गर्म पानी पीते रहे। आप लेमन टी पी सकते हैं, माने कभी गर्म पानी में नींबू नहीं निचोड़ना, गुनगुने पानी में आप एक नींबू निचोड़ के पी लीजिए। एक गर्म पानी में तुलसी का पत्ता डाल के पी लीजिए। आप वीट ग्रास की चाय बना के पी सकते हैं। आप लेमन ग्रास, हमारे बहुत सारे गुजरात के जो लोग हैं वो अक्सर वीट ग्रास का इस्तेमाल करते हैं।
तो वीट ग्रास को डाल करके आप पी सकते हैं। ये सब नहीं है आपके पड़ोस में कहीं पीपल लगा हो तो दो चार पीपल के पत्ते डालिए, गर्म पानी में उबाल लीजिए उसको, दो चार उबाल आ जाएं, छानिए, पी लीजिए। पीपल नहीं है तुलसी उबाल लीजिए, तुलसी है वो भी अच्छा है। मोरिंगा है जिसे ड्रम स्टिक हम कहते हैं, मोरिंगा को, उसके पत्ते को उबाल लीजिए। नीम के पत्ते को उबाल करके पी लीजिए। करंज का जो वृक्ष होता है उसके पत्ते उबाल करके पी लीजिए। तो ये जो मैंने अलग-अलग नाम लिए हैं, इनकी बनी हुई चाय आप पीजिए। वो जो काली चाय आप पीते हैं ना, वो चाय बिल्कुल नहीं पीनी है, नहीं तो पेट दुखेगा, चक्कर आएंगे, जी मिचलाएगा और फिर कहोगे लो gurumaa ने किस चक्कर में हमको डाल दिया। तो फ़ायदा लेना है, नुकसान नहीं करना है। इसलिए रेगुलर टी बिल्कुल upvas के दिन नहीं पीनी चाहिए। ये हर्बल टी आप पी सकते हैं। गर्म पानी शरीर के लिए बहुत उपयोगी होता है। तो हफ्ते में एक दिन upvas कोशिश करिए, करें तो बहुत अच्छा है। पूरा upvas ना कर सकें तो हरी सब्जी का करें, और ये भी नहीं हो तो फिर साथ में फल जोड़ लीजिए, और ये भी नहीं हो तो फिर upvas मत करिए और पूरी पराठे खाइए, डायबिटीज़ बढ़ाइए, हाइपरटेंशन बढ़ाइए, शरीर से मोटे हो जाइए और रोगी होकर के फिर किसी डॉक्टर को अमीर करिए, किसी फार्मा कंपनी को अमीर करिए, या आप अपने डॉक्टर स्वयं बनिए। कम खाइए, हफ्ते में एक दिन upvas करिए, लंबा जियो प्यारे, लंबा जियोगे तभी तो साधना करके आत्मनिष्ठा ब्रह्मनिष्ठा तक पहुंच पाओगे। पहले ही रोगी हो गए, अस्पतालों के चक्कर लग गए तो हमें कैसे मिलोगे, साधना कैसे करोगे? सो साधना के लक्ष्य के लिए ये आवश्यक है शरीर को निरोगी काया रखें। तो कम खाएं हफ्ते के छह दिन और एक दिन upvas. आप सबको मेरी बहुत शुभकामनाएं। आप चाहें तो अपने अनुभव फिर मुझे ईमेल के द्वारा भेज सकते हैं, प्रश्न हो भेज सकते हैं, उसका भी उत्तर हम देंगे। पर याद रहे, अन्नमयी कोश के इस शरीर को चलाने के लिए बहुत थोड़ा अल्प आहार, स्वल्प सी निद्रा, दया, क्षमा, तन प्रीत, ये उपदेश श्री गुरु गोविंद सिंह महाराज ने दिया। और कृष्ण भगवान गीता में युक्त आहार विहारस्य युक्त चेष्टा कर्मसु, युक्तिपूर्वक खाएं, युक्तिपूर्वक पिएं, असंयमित नहीं होएं, भोगी नहीं होएं। तो व्रत की बड़ी महिमा। आ, फिर कह दूं खाने वाला व्रत नहीं, upvas मतलब पूरा upvas, जैसा मैंने अभी कहा। इस, इस upvas की जो उपयोगिता है जैन धर्म में है, बौद्ध धर्म में है, हिंदू धर्म में है, आ, और अगर आप किसी भी धर्म को नहीं मानते हैं तो शरीर का स्वास्थ्य तो चाहिए ना, तो नेचुरोपैथी और योग में हम उपवास को बहुत महत्व देते हैं। सप्ताह का एक दिन उपवास आपके लिए लाभकारी हो, इतना ही कहकर वाणी को विश्राम।